नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art. आज की वीडियो का विषय फिर से हार्वेस्टिंग है और आपके कुछ प्रश्नों के उत्तर भी और साथ ही कुछ काम की बातें बागवानी से संबंधित। छत पर हम जब भी आते हैं तो ये पंछी पखेरु हमें मिलते हैं और कभी मौका लग जाता है तो रिकॉर्ड कर लेते हैं। ऐसा ही एक क्षण, डांस कर रही हैं चिड़िया, मस्ती कर रही हैं। देखिए छत पर बागवानी करते हैं तो बहुत तरह के कीट पतंगे, पंछी सभी आते हैं, प्रकृति का हिस्सा है ये। और ये हमारे बगीचे के मित्र भी हैं। ये कीट पतंगों को खाते हैं, नुकसानदायक कीटों को खा लेते हैं तो हमारी फसल सुरक्षित रहती है। और देखिए बहुत सारी हार्वेस्टिंग रखी है, मैं इसको पूरी हार्वेस्टिंग को आपको दिखाती हूँ। मिर्च, टमाटर, लॉन्ग बीन, बैगन, तोरई सब कुछ हार्वेस्ट हुआ है। और हमारे यहाँ बहुत पानी गिर रहा है। इक्कीस इक्कीस बाईस सितंबर है आज और इस साल बारिश थोड़ी सी लेट हो गई, अभी तक ख़त्म हो जानी चाहिए थी। और अगर बारिश बंद हो जाती तो मैं विंटर वेजिटेबल्स के सीड डाल देती। आप में से बहुत लोगों के प्रश्न आ रहे हैं कि, कि पौध बो दें क्या गोभी, टमाटर, मिर्च सबकी। तो यदि आपके पास, आपके यहाँ बरसात बहुत तेज़ नहीं है तो आप बो सकते हैं, या आपके पास ऐसा शेड है जहाँ आप रख सकते हैं कि जहाँ धूप तो लगे लेकिन बरसात के छींटे न लगे, तो भी आप बो सकते हैं। मैंने भी नहीं बोई है। हाँ, मुझे लग रहा है कि मैं थोड़ी लेट हो गई हूँ, लेकिन मैं इंतज़ार कर रही हूँ पानी बंद होने का। हमारे यहाँ धुआंधार बारिश है और ऐसी कोई जगह छत पर नहीं है कि जो पॉली हाउस जैसा काम कर जाए। और मैं ये भी करती हूँ कि मेरे यहाँ गवर्नमेंट नर्सरी है, मैं वहाँ भी एक चक्कर लगाऊंगी कि जब मैं पौध नहीं डाल पाती हूँ तब मैं फिर वहाँ से अगर रेडी होगी तो मैं वो भी ले आती हूँ और फिर मैं अपनी भी डालती हूँ, क्योंकि एक साथ तो लगाते नहीं हैं हम, पंद्रह पंद्रह दिन के अंतर पे लगाते हैं। तो हार्वेस्टिंग देखिए आज की तोरई है और ये तोरई जो लाइन वाली है वो तो गर्मी की लगी हुई है और ये छोटी वाली है ये जून जुलाई में, जून के आखिरी सप्ताह और जुलाई फर्स्ट वीक में लगाई थी और तभी कद्दू लगाया था। तो बेल वर्गीय सब्जियां जब हम बरसात में लगाते हैं तो ये ये हम जून जुलाई बरसात शुरू में लगा देते हैं और बरसात अंत होते तक ये हमें देती हैं सब्जियां। थोड़ा लेट लगाएं, अगस्त में लगाते हैं तो फिर हमें ये विंटर तक भी देती हैं।
अब देखती हूँ मेरी मेरी ये बेलें कब तक चलती हैं। ये इस पर भी निर्भर करता है कि जिस पॉट में लगी हैं उसका साइज़ क्या है। अगर पॉट साइज़ बड़ा है और भरपूर मिट्टी मिल रही है तो बेल लंबे समय तक चलेगी। और छत पर ये काफ़ी चैलेंजिंग होता है क्योंकि हमारी यही वज़न की वज़न की समस्या होती है, तो हम मिट्टी कम से कम भरना चाहते हैं, छोटे पॉट में ही करते हैं। तो ये जो आप लोग पूछते हैं कि हमारी बेल कब तक चलेगी, तो मैं बता रही हूँ कि आप जून लास्ट से जुलाई में लगाते हैं तो ये पूरे बरसात भर फ्रूटिंग देती है। ठंड की शुरुआत अक्टूबर तक, सितंबर अक्टूबर तक दे सकती है, उसके बाद हटा देना चाहिए और उसी पॉट में मिट्टी बदल के और विंटर वेजिटेबल लगा देना चाहिए। अब बात कर लेते हैं फलों के, सब्जियों के फ्रूट साइज की। आपने अगर मेरी पहली हार्वेस्टिंग देखी होगी इन बैगनों की, ये शायद चौथी या पांचवी हार्वेस्टिंग होगी। लगातार हार्वेस्टिंग मिल रही है इन बैगनों से। जब पहली बार हार्वेस्ट किया था तो साइज़ बड़ा था, जैसे भरते का बैंगन होता उस साइज़ का था। अभी ये धीरे धीरे छोटे हो गए हैं। तो हमें इनके बढ़ने का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। हम नज़रों से देख के समझ जाते हैं कि जब बहुत नरम है फल तभी तोड़ लेना चाहिए। अगर हम ये सोचेंगे कि अभी और बढ़ेगा तो बढ़ेगा नहीं और वो पक जाएगा, और बीज वाला बैंगन बिल्कुल भी स्वादिष्ट नहीं लगता। बैंगन को जितनी जल्दी तोड़ लेंगे उतना अच्छा है। और फ्रूट साइज हमेशा हर फ्रूट की जैसे जैसे बेल बेल पुरानी होती है या पौधा पुराना होता है तो फ्रूट साइज छोटी हो ही जाती है, इसमें चिंता करने की बात नहीं है। एक प्रश्न ये भी आया था कि मेरी बेल के पत्ते नीचे से पीले पड़ रहे हैं, आगे फ्रूटिंग भी हो रही है, बेल चल भी रही है, तो ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। जो लोग पुराने गार्डनर हैं उन्हें पक्का पता होगा। बिगिनर्स के लिए मैं बता दूं कि नीचे के पत्ते पीले पड़ना एक सामान्य प्रक्रिया है। नीचे के पत्ते झड़ते जाते हैं, आगे बेल ग्रोथ करती जाती है और जो आगे ग्रोथ होती है उसी में फ्रूटिंग होती है। पुरानी बेल में कोई फ्रूटिंग नहीं होती। ऐसा ही बैंगन के पेड़ में जो नया आगे ग्रोथ होगी उसमें फ्रूटिंग होगी। देखिए कितनी सारी सब्जी निकली है टोकरी भर के। एक टिप और बताती हूँ, मेरी सब्जी इतनी इसलिए निकलती है कि मैंने बगीचा पूरी छत पर फैला रखा है, बहुत सारे कंटेनर हैं, तो एक साथ कई बेलें लगाएंगे, एक साथ कई पेड़ लगाएंगे तो आपको लगातार सब्जी लगती रहेगी, मिलती रहेगी। और साथ ही इसमें अगर एक दो पेड़ मर भी जाएं तो कोई बात नहीं, चिंता की बात नहीं रहती। और एक बात और कि आप कोई भी पौधा लगाएं, कोई भी सब्जी लगाएं, पंद्रह दिन का बीस दिन के अंतर पे लगाएं तो आपको लगातार सब्जी मिलती है। क्योंकि आपने अगर जून लास्ट वीक में लगाया तो पंद्रह जुलाई तक एक दूसरा पॉट में लगाएं, फिर जुलाई के एंड में दूसरे पॉट में लगाएं, तो एक बेल पहले फलने लगेगी, फिर उसके बाद दूसरी बेल फलेगी और ऐसे ही अंत तक फिर पहली बेल जल्दी ख़त्म हो जाएगी। बैंगन मिर्च टमाटर में, टमाटर में तो नहीं, मिर्च और बैंगन के पौधे लगभग दो साल चल जाते हैं।
पर मेरा अपना अनुभव ये कहता है कि हर साल नया पौधा लगाना चाहिए। नए पौधे का फ्रूट साइज अच्छा होता है, केयर अच्छी होती है। यदि आपके पास बहुत सारे पॉट हैं तो आप रख सकते हैं। बैंगन और मिर्च दो साल चल जाती है, लेकिन उसकी कटिंग करनी पड़ती है। वो कब कैसे करनी पड़ती है, जब कभी मैं करूँगी तो मैं आपको बताऊँगी। और ये छोटे वाले टमाटर हैं, इनके बीज को लेके बहुत प्रश्न आते हैं, पर सच तो ये है कि मैं इनके बीज रखे ही नहीं। जो पका टमाटर है इसको फोड़ के मैं राख में डाल देती हूँ और ताज़ा ही फेंक देती हूँ, तो वो दोबारा से उग आता है। और ऐसे मैंने कभी इसके बीज बनाए नहीं। मेरी मिट्टी में ये इतने टपकते हैं तो नेचुरली हर साल उसी मिट्टी में जब मैं कुछ बोती हूँ तो एक दो पेड़ अपने आप उगाता है। और ये बहुत खट्टा होता है, इसकी चटनी बहुत अच्छी बनती है। और ये है लॉन्ग बीन। लॉन्ग बीन की भी चौथी पांचवी हार्वेस्टिंग होगी। ये सब एक ही समय में लगाई थी मैंने, जून से जुलाई के बीच में लगाई थी, मुझे अब ठीक से डेट याद नहीं है। और अब मुझे लगता है कि मेरी जो लॉन्ग बीन है वो मैं उखाड़ दूंगी, क्योंकि अब मुझे कंटेनर खाली करना है। अभी फ्रूटिंग हो रही है लेकिन फ्रूटिंग कम हो गई। इसमें कीड़े को लेकर बहुत प्रश्न आया कि आपकी बेल में कीड़ा है और शायद उनके यहाँ भी लगता है, तो क्या करें। तो वो कीड़ा है माऊ, ये इस सेम पे लगता है, लॉन्ग बीन में लगता है, शेवंती में लगता है, काले काले कीड़े होते हैं और गुच्छे के गुच्छे फल पे आ जाते हैं। तो तत्काल जिनको असर चाहिए तुरंत, तो उसके लिए तो केमिकल ही होता है। और अगर हम हर्बल वाले, ऑर्गेनिक खेती वाले करते हैं तो हम नीम ऑयल में सोडा अगर मिला दें, मीठा सोडा और थोड़ा सा शैम्पू, और उसको स्प्रे करें, लगने से पहले ही थोड़ा थोड़ा स्प्रे करते रहें। लेकिन विशेष टिप यह है कि ध्यान रखें, सोडा ज़्यादा होगा तो पत्ते जल जाएंगे, शैम्पू ज़्यादा हो जाएगा तो भी पत्ते जल जाएंगे। तो आप शुरुआत में किसी एक बेल पे ही करें और सोडा और शैम्पू की मात्रा मिनिमम रखें। एक बॉटल में एक चुटकी सोडा और एक बॉटल में पाँच से दस बूंदें शैम्पू की, और ये आप करते रहेंगे तो वो कंट्रोल रहेगी, क्योंकि ऑर्गेनिक तरीके से कोई कीटनाशक आता ही नहीं है और वो कंट्रोल रहेगी। तो कुछ थोड़ी बहुत फलों में लगती भी है तो मैं साफ पानी से पाइप की तेज़ धार से धो देती हूँ। प्रेशर से इसको हटाना पड़ता है, बिना प्रेशर के वो बिना प्रेशर के वो हटती नहीं है। तो एक बार क्या किया कि नीम ऑयल छिड़क दिया, फिर साफ पानी से प्रेशर से धो दिया, तो कितनी बढ़िया हार्वेस्टिंग हुई है। देखिए आप, टमाटर है, मिर्च है, बैंगन है, और ये देखिए ये कैसी लगी हार्वेस्टिंग, कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।